घर के इज्जत बेटियों के हाथ में होती है और पापा के कागज नालायकों के हाथ में। हमरा लगे तो कुछ नहीं है।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके और हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे टिकटॉक क्रिएटर Anjalichauhan के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Anjalichauhan का जन्म 26 फरवरी 2001 में उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले के एक छोटे से गांव निचलौल में एक बेहद गरीब घर में हुआ था। अंजलि का निकनेम अंजलि और इनका पूरा नाम Anjalichauhan है। अंजलि जब 8वीं क्लास में थी तब से वो माधुरी दीक्षित को बहुत पसंद करती हैं, या यूं कहो कि वो माधुरी दीक्षित की बहुत बड़ी फ़ैन हैं। अंजलि को माधुरी दीक्षित की फिल्में देखना बहुत अच्छा लगता है। उनका कहना है कि माधुरी की एक्टिंग और उनका डांस अंजलि को इतना अच्छा लगता है कि वो किसी और के डांस को नहीं देखना चाहती। अंजलि माधुरी दीक्षित के साथ साथ गोविंदा की भी बहुत बड़ी फ़ैन है। अंजलि को टिकटॉक पर डांसिंग के लिए फेम मिला है। आपको बता दें कि अंजलि ने कोई डांस क्लासेस अटेंड नहीं की हैं। इसका एक कारण यह भी था कि उनके घर में पैसों की प्रॉब्लम थी। उन्होंने माधुरी दीक्षित को अपना गुरु माना और माधुरी के गानों पर किए गए स्टेप कॉपी करना शुरू कर दिया। अंजलि द्वारा कॉपी किए गए स्टेप सही हैं या गलत हैं, यह बताने वाला भी कोई नहीं था। वह माधुरी जी का डांस देखती, फिर उसे कॉपी करती और मोबाइल में रिकॉर्ड करती, फिर खुद ही डिसाइड करती थी कि उन्होंने माधुरी जी के स्टेप सही किए हैं या गलत। तो इस तरह उन्होंने डांस सीखा और अभी भी अंजलि माधुरी जी के डांस को देखकर अपना डांस और ज़्यादा इम्प्रूव करने में लगी हुई हैं। अगर अंजलि के एक्टिंग की बात करें तो एक्टिंग भी उन्होंने माधुरी जी को देखकर ही सीखी है। हर लड़की की तरह Anjalichauhan के भी बहुत सारे सपने हैं और टिकटॉक एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसने अंजलि के सपने को पूरा करने के लिए उड़ान भर दी है। अंजलि ग्रेजुएशन कर रही हैं और उन्हें टिकटॉक का पता अपने कॉलेज से ही चला। फिर उन्होंने टिकटॉक ऐप इंस्टॉल किया और टिकटॉक पर वीडियो देखने लगी। टिकटॉक पर डांसिंग और लिपसिंग के वीडियो देखकर अंजलि को लगा कि उन्हें भी वीडियो बनाना चाहिए, क्योंकि उन्होंने 8वीं क्लास से ही डांस और एक्टिंग सीखी थी। अंजलि टिकटॉक पर वीडियो अपने घर वालों और गांव वालों से छुपकर बनाती थी। वो ऐसा इसलिए करती थी क्योंकि अंजलि जानती थी कि उनके घर वालों को अगर मालूम हुआ तो वो अंजलि को टिकटॉक पर वीडियो नहीं बनाने देंगे, और गांव वालों से इसलिए छिपती थी क्योंकि गांव वाले उनका मजाक उड़ाएंगे। हालांकि अंजलि ये भी जानती थी कि अगर उनके वीडियो वायरल हुए तो वो किसी से छिपी नहीं रह पाएंगी, और ऐसा ही हुआ। 9 सितंबर 2019 को अंजलि का वीडियो वायरल हो गया।
लोगों को उनका डांस बहुत पसंद आया। उस वायरल वीडियो ने अंजलि को रातों रात स्टार बना दिया। उनके बढ़ते फेम की खबर न्यूज़पेपर में आई और उनके घर वालों को मालूम पड़ गया। क्योंकि अंजलि न्यूज़पेपर में छाई हुई थी, इसलिए उनके घर वालों ने उनके वीडियो बनाने पर विरोध नहीं किया, उल्टा खुशी खुशी उन्हें सपोर्ट करने लगे। अंजलि लिपसिंग वीडियो भी बनाती हैं, लेकिन टिकटॉक पर उन्हें असली फेम डांसिंग वीडियो से ही मिला। हालांकि अंजलि इतना परफेक्ट डांस नहीं कर पाती, लेकिन छोटे से गांव में बिना किसी संसाधन के इतनी प्रतिभा होना वही बहुत बड़ी बात है। यूं तो टिकटॉक पर हजारों क्रिएटर रोजाना नए आते हैं और वो फेम हासिल करने के लिए बहुत स्ट्रगल करते हैं, लेकिन टिकटॉक पर फेम उन्हीं को हासिल होता है जिनमें प्रतिभा, टैलेंट और कुछ हटके करने की क्षमता होती है। अगर अंजलि की फैमिली की बात करें तो वो 5 भाई बहन हैं, जिसमें अंजलि सबसे छोटी हैं। अंजलि के पिता नहीं हैं, लेकिन अंजलि की माँ ने अंजलि को कभी पिता की कमी महसूस नहीं होने दी। अंजलि के वीडियो में कुछ बच्चे भी नज़र आते हैं, वो बच्चे उनके बड़े भाई के हैं। अंजलि के पास वीडियो बनाने के लिए अच्छे संसाधन नहीं हैं। अगर आप उनके वीडियो देखें तो आपको मालूम हो जाएगा कि अंजलि सादा कपड़ों में ही वीडियो बनाती हैं। इसका मतलब अगर आप में टैलेंट है तो आपको अच्छे कैमरे, हाई स्टैंडर्ड बैकग्राउंड और महंगे स्टाइलिश कपड़ों की ज़रूरत नहीं। लोग आपके टैलेंट को ही प्यार करेंगे, ना कि आपके कपड़े और हाई स्टैंडर्ड बैकग्राउंड को। अंजलि को एक्टिंग करना, डांस करना तो पसंद है ही, लेकिन उन्हें बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना भी बहुत पसंद है। अंजलि ने यह भी कह दिया कि उन्हें कितने भी बच्चे संभालने पड़े, बेझिझक संभाल लेंगी। अगर अंजलि के टिकटॉक आईडी की बात करें तो उनके टिकटॉक पर 1.5 मिलियन फॉलोवर हैं और अभी तक उनकी इंस्टाग्राम आईडी नहीं थी, लेकिन फैंस के कहने पर उन्होंने इंस्टाग्राम आईडी बनाई जिस पर लगभग 6000 फॉलोवर हैं। इतना फेम हासिल करने के बाद भी अंजलि की अभी तक यूट्यूब आईडी नहीं है। अंजलि को एक्टिंग और डांसिंग के अलावा सिलाई और पार्लर का भी काम आता है। इन्हें पानीपुरी खाना और चाट खाना बहुत पसंद है। अगर इनकी फेवरेट मूवी की बात करें तो मूवी प्रेम रोग है। अंजलि का कहना है कि अगर उन्हें एक्टिंग करने का मौका मिले और मुंबई जाने का मौका मिले तो वो ज़रूर जाएंगी। अंजलि अभी अर्निंग नहीं करती हैं, लेकिन उनका कहना है कि मैं फेमस हो गई हूँ, मुझे रेस्पेक्ट मिलती है और बहुत सारे लोग मुझसे मिलने आते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है और मैं अभी तो इतने में ही खुश हूँ। अंजलि ने बताया कि उन्हें भोजपुरी से एल्बम में काम करने के लिए ऑफ़र भी मिला था, लेकिन लॉकडाउन के चलते वो अभी नहीं हो पाया।
अगर उनके फिजिकल स्टेटस की बात करें तो उनकी हाइट 5 फुट 4 इंच है और उनका बॉडी वेट 51 kg है। उनका आई कलर ब्लैक है और हेयर कलर भी ब्लैक है। अगर इनके फेवरेट कलर की बात करें तो फेवरेट कलर भी ब्लैक ही है। अंजलि टिकटॉक पर ब्यूटी खान के वीडियो बहुत ज़्यादा देखती हैं। उनका कहना है कि टिकटॉक स्टार जितने भी हैं उनमें सबसे पसंद मुझे ब्यूटी खान है। उनके फेवरेट सिंगर की बात करें तो वो सोनू निगम हैं। अंजलि को कई लड़कों के प्रपोजल आए, लेकिन उन्होंने किसी का प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं किया। उनका कहना है कि पहले वो अपने परिवार को वो सारी खुशियाँ, वो सुख सुविधाएं देना चाहती हैं जिनके वो हकदार हैं। मैं प्रे करता हूं कि वो अपने सपनों को पूरा करें और अपने परिवार को वो सारी सुख सुविधाएं दें जो वो देना चाहती हैं। Anjalichauhan को टिकटॉक से फैंस तो मिले ही हैं, साथ ही हेटर्स का सामना भी करना पड़ रहा है।
हाय फ्रेंड, जितना अच्छा मैं वीडियोस बना रही हूँ सुबह से शाम तक मेहनत करके, मुझे उसके हिसाब से अच्छे रिस्पांस नहीं मिल रहे हैं। ये अच्छी बात नहीं है। जब भी मैं अपना वीडियो पोस्ट कर रही हूँ तुरंत कोई और उसमें मेरी वीडियोस को चुरा के अपने आईडी में डाल ले रहा है। क्या करोगे आप लोग ऐसे लाइक्स का लेके? फेमस तो नहीं हो पाओगे। खुद का टैलेंट दिखाओ आप लोग, खुद का टैलेंट दिखा के फेमस हो जाओ। प्लीज़ आप लोग ऐसा मत करो, मेरा बहुत नुकसान हो रहा है, प्लीज़।
तो फ्रेंड्स, प्लीज़ आप अपना हुनर दिखाओ, किसी दूसरे की मेहनत मत बर्बाद करो। प्रतिभा किसी के पहचान की मोहताज नहीं होती। अगर आप में वो हुनर है तो आपको कोई अपनी पहचान बनाने से नहीं रोक सकता, फिर चाहे आप बड़े शहर के हों या किसी छोटे से गांव के। अगर उनके अननोन फैक्ट की बात करें तो इनका निकनेम अंजलि और पूरा नाम Anjalichauhan है। उनके फेवरेट एक्टर गोविंदा और एक्ट्रेस माधुरी दीक्षित हैं। इनके फेवरेट सिंगर सोनू निगम और favourite TikTok star Beauty Khan हैं। अंजलि को टिकटॉक पर डांसिंग से फेम मिला है, हालांकि उन्होंने कभी डांस क्लासेस अटेंड नहीं की। 9 सितंबर 2019 को उनका पहला वीडियो वायरल हुआ था। अंजलि 5 भाई बहन हैं, जिनमें अंजलि सबसे छोटी हैं और इनके पिता नहीं हैं। अंजलि के वीडियो में नज़र आने वाले बच्चे उनके बड़े भाई के हैं। अंजलि को एक्टिंग और डांसिंग के अलावा सिलाई और पार्लर का काम भी आता है। उन्हें बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना बहुत पसंद है। अंजलि के टिकटॉक पर 1.5 मिलियन फॉलोअर हैं और इंस्टाग्राम की बात करें तो उस पर लगभग 6000 फॉलोअर हैं। इन्हें पानीपुरी और चाट खाना बहुत पसंद है। इनकी फेवरेट मूवी प्रेम रोग है। अंजलि को भोजपुरी एल्बम में काम करने के लिए ऑफर भी मिला है। इनकी हाइट 5 फुट 4 इंच और बॉडी वेट 51 kg है। इनकी आंखों का कलर, हेयर कलर और फेवरेट कलर ब्लैक ही है। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ जानकारी टिकटॉक स्टार Anjalichauhan के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।
मुझे नौ लखा मंगा दे रे ओ सैया दीवाने।
तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ?
खुद का नहीं देखते चरित्र और बीबी चाहिए इनको पवित्र। ऐसे कैसे चलेगा फलाना है? बड़ा।
मैं हर किसी के हो जाऊं, इतनी सस्ती थोड़ी ना हूँ।